अगर आप भिंडी की वही पुरानी सब तरीके से सब्ज़ी बनाकर खाकर बोर हो गए हैं तो आप मेरी तरह सुपर क्रिस्पी भिंडी और आलू की सब्ज़ी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। आप इसे रोटी पराठा के साथ खा सकते हैं। तो चलिए अभी आप एक बार कितनी क्रिस्पी मेरी सब्ज़ी बनी है इसकी आवाज़ सुन लीजिए। सुना आपने कितना क्रिस्पी ये जो हमारा सब्जी है बनकर रेडी हुई है। चलिए बनाते हैं। यहाँ पर 500 ग्राम मैंने ली है भिंडी और इसे धो करके रख लिया है। अब आप ले लीजिए एक कॉटन का कपड़ा और इसे अच्छे से पोंछ लीजिए, क्योंकि जो भिंडी होती है इसमें पानी बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो इसलिए आप धो करके एक बार कॉटन कपड़े से इसे पोंछ लीजिए। और क्या करिए, धो इसको आप कम से कम बनाने से चार घंटे पहले इसे धो करके जाली में रख दीजिए और कपड़े से इस तरह से पोंछ लीजिए। मैं सारी भिंडी इसी तरह पोंछ कर रेडी कर लेती हूँ और बस अब हम इसे काटेंगे। यहाँ की जो भिंडी की एज एज है आप इस तरह से बिल्कुल काट दीजिए दोनों साइड के डंठल को, और मैं इसे काटूँगी इस तरह से तिरछा तिरछा। ये देखिए, आप गोल भी काट सकते हैं या फिर लंबा लंबा भी काट सकते हैं, लेकिन आज जो मैं बना रही हूँ इस तरह से भिंडी काट करके ही ये सब्ज़ी बना करके तैयार करूँगी। ये जो है देखने में भी बहुत अच्छी लगती है और खाने में भी टेस्टी होती है। तो एक बार इस तरह से भिंडी काट कर आप इसे बना करके ज़रूर एंजॉय करें। ये देखिए, इस तरह से ही मैं सारी भिंडी काट करके रेडी कर लूँगी। देख रहे हैं आप बिल्कुल कितना डिज़ाइन भी इसकी सुंदर लग रही है। और ये लीजिए, हमारी भिंडी अभी कट करके रेडी हो गई हैं। अब मैं इसके साथ खाने की मतलब इसमें डालने के लिए मैं डालूँगी यहाँ पर चार आलू मीडियम साइज़ के मैंने लिए हैं, छील करके रख लिए थे, बस वही हम इसे काट लेंगे। ये भी आपको इसी तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है। मैं आपको दिखाऊंगी कि कितने छोटे-छोटे टुकड़ों में आपको इसे काटने हैं। ये देखिए, आलू के इस तरह से आप पीस कर लीजिए और इसे इस तरह काट लीजिए, तो हमें छोटे-छोटे आलू के टुकड़े कट करके मिल जाएंगे। ये देखिए, अगर आपने भिंडी के टुकड़े बड़े-बड़े काटे हैं तो यहाँ पर आप आलू के पीसेस भी बड़े-बड़े कर लीजिए। और ये लीजिए, हमारे आलू कट कर रेडी हो गए हैं। अब मैंने ले लिया है एक बाउल और उसमें पा डाल दिया है पानी, नॉर्मल पानी लिया है। और आलूओं को कम से कम दो से तीन बार आपको धोना है, जिससे कि आलूओं का स्टार्च हमारा निकल जाएगा। चलिए मैं भी आलू धो लेती हूँ। अब मैंने यहाँ पर ले ली है किचन टॉवल, यानी कॉटन का आपको कोई भी कपड़ा लेना है और आलू उसमें इस तरह से फैला देने हैं। दस मिनट ऐसे ही आप इसे रहने दीजिए, जिससे क्या होगा, जो आलू है उसके मॉइस्चर हमारे इस कपड़े में निकल जाएगा, एकदम सूख करके ये रेडी हो जाएगा। अगर आप बिना इसे कपड़े में डालकर तेल में डालेंगे तो ये बहुत ज़्यादा आपके ऊपर छिटकेगा, इसलिए आप एक बार इसी तरह से इसे सुखा लीजिए। और ये लीजिए, दस मिनट हो गई हैं। अब मैं इन आलूओं को निकाल लूँगी एक बाउल में।
और साइड में आप रख दीजिए कढ़ाई जिसमें आपको ये तलने हैं। मैं एक कढ़ाई साइड में रख दूँगी और उसमें डाल देंगे ढेर सारा तेल, क्योंकि हमें अब ये करने हैं डीप फ्राई। और ये देखिए अभी हमने कढ़ाई रख दी है, तेल अच्छे से इसे ज़्यादा से गर्म होने दीजिए हाई फ्लेम पर। आप इसमें एक आलू का पीस डाल करके देख लीजिए, अच्छे से इसमें बुलबुले आने चाहिए। जैसे ही बुलबुले हमारे तेल में आ जाएंगे, गैस का फ्लेम आपको मीडियम पर कर देना है। और बस इस तरह से ही आप जाली में डालकर ये आलू के टुकड़ों को तेल में डाल दीजिए। एक बार में ही सारे आप डाल दीजिए, क्योंकि मैंने यहाँ पर ढेर सारा तेल डाला है। तो बस मैं सारे आलूओं को एक बार में ही डाल दूँगी। और आपको यहाँ पर इसे कुछ भी चलाना नहीं है। आप देखेंगे कि जो हमारे आलू हैं खुद ब खुद तेल में ऊपर आ जाएंगे। ये देखिए अब मैं कलची से इसे उलट पुलट दूंगी। कम से कम 10 से 12 मिनट आपको इसे सेकने में लग जाएगी। ये देखिए अभी जो हमारे आलू हैं लगभग ब्राउन होना शुरू कर दिए हैं। गैस का फ्लेम अभी भी आपको यहाँ पर मीडियम पर ही रखना है। और मैं आपको दिखाऊंगी एक बार बस आप आलू का कलर देख लीजिए, बिल्कुल ऐसे ही हमें इसका कलर चाहिए। आप चाहें तो इस तरह से चम्मच से देख सकते हैं कि हमारे आलू पके हैं कि नहीं। और ये लीजिए जो हमारे आलू का कलर कितना सुंदर आया है। और मैं इसे अब निकाल लेती हूँ अलग प्लेट में। जब आप इसे प्लेट में निकालेंगे तो फैला कर डालिएगा और इसमें कोई भी आपको यहाँ पर टिश्यू पेपर वगैरह नहीं डालना है, क्योंकि अगर आप टिश्यू पेपर में इसे निकालेंगे ना तो ये सौगी हो जाएंगे। बस ऐसे ही आपको प्लेट में फैला कर निकाल देना है। अब ये लीजिए मैंने अब यहाँ पर डाल दी है कढ़ाई में जो हमने भिंडी काट के रखी थी, बस वही डाल देंगे। गैस का फ्लेम आपको हाई यहाँ पर भी नहीं करना है, लो फ्लेम पर करते हुए उलट पुलट कर आपको भिंडी को भी क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। और यहाँ पर ही मैं इसी स्टेज पर डाल दूँगी थोड़े से करी पत्ते, चार से छः, और दो से तीन मैंने हरी मिर्ची हैं जिनको लंबा लंबा काट लिया है, बस वही डाल देंगे। आप चाहें तो बाद में तड़का लगा कर के भी ये डाल सकते हैं, पर मैं इसमें तड़का नहीं लगाऊंगी, इसलिए मैं अभी ही ये दोनों चीज़ें इसमें ऐड कर दी हूँ। और ये देखिए भिंडी जो है इस तरह की हमें चाहिए एकदम क्रिस्पी। और बस गैस का फ्लेम आपको लो पर करते हुए इसे निकाल लेना और इसको भी आपको प्लेट में फैला करके ही निकालना है, टिश्यू पेपर में आपको इसको भी नहीं निकालना है। इसी तरह से हम भिंडी का दूसरा बैच भी सेक करके रेडी कर लेंगे। ये जो सब्जी है बहुत ही मस्त होती है, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और बस अब एक मैंने ले लिया है बाउल, उसमें डाल देंगे हम ये भिंडी जो हमने भून के रखी हैं और इसमें ही ऐड कर देंगे जो आलू हमने भून के रखे हैं। आप एक बड़ा कटोरा लीजिए, मिक्सिंग बॉल ले लीजिए बड़ा वाला, जिससे कि आप अच्छे से इसे मिला सकें इसमें मसाला। और ये आलू भी इसमें चले गए। अब हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। इसमें जाएगा नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए, मैं आधा चम्मच इसमें डाल रही हूँ। अब इसमें जाएगा ये काला नमक। ये काला नमक आप इसमें ज़रूर डालिए, बहुत ही टेस्टी लगता है, अच्छा लगता है। जीरा पाउडर आधा चम्मच जाएगा।
एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, तीखापन आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। और चम, मैं डालूँगी एक बड़ा चम्मच यहाँ पर अमचूर पाउडर, क्योंकि खट्टा खट्टा काफ़ी टेस्ट आता है इसमें। थोड़ा सा आप इसमें चाट मसाला भी ऐड कर लीजिए। चिली फ्लेक्स आधा चम्मच जाएगा और आधा ही चम्मच छोटा वाला मैं यहाँ पर चाट मसाला डाल दूँगी। इससे बहुत इसका टेस्ट इन्हेंस हो जाएगा, तो आप चाट मसाले का इसमें इस्तेमाल ज़रूर करें। और बस अब आप इसे टॉस करते हुए सभी मसाले को अच्छे से मिला लें। देख रहे हैं, देखने में ही हमारी जो सब्ज़ी है कितनी टेम्पटिंग लग रही है। आप दाल चावल अगर किसी को या छोले चावल परोस रहे हैं तो आप साइड में ये सब्ज़ी भी दे दीजिए, बहुत ही उसको एंजॉय करके वो खाएगा और वो आपसे पूछेगा ये तो बहुत टेस्टी सब्ज़ी आपने बनाई है। चलिए अब इसे कर लेते हैं सर्व। मैं यहाँ पर इसे अपने सर्विंग बाउल में डाल करके आपको दिखाऊंगी। तो बस ये देखिए हमारी आज सुपर क्रिस्पी भिंडी और आलू की सब्ज़ी बन करके हो गई है रेडी। तो आप भी इसे बनाएं और खाएं, एंजॉय करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि मैं जो भी वीडियो डालूंगी वो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगी। तो मैं फिर मिलूंगी आप सभी से एक नई और unique recipe के साथ। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.